हम कहने आए हैं कि नालंदा में छह लोगों की हत्या, भोजपुर में रवि यादव की हत्या और
कटिहार में।
वैसे दो लोगों की हत्या, इन तीनों हत्याओं पर आपकी पुलिस अगर एक हफ्ता के अंदर अपराधियों को गिरफ्तार करके सलाखों में नहीं डालती है तो जनतांत्रिक विकास पार्टी तीनों ही जिलों में धरना प्रदर्शन के माध्यम से आपकी सुशासन को जगाने का काम करेगी। आप परमिशन दें या न दें, हम धरना प्रदर्शन करेंगे, गिरफ्तारी होनी होगी होगी, लेकिन जुल्म के खिलाफ हमारी आवाज़ होगी। और जो आपने, आपकी पुलिस ने जो जुल्म कर रही है और अपराधियों के साथ जो आपकी सरकार खड़ी है, उसका भी भेद खुलेगा। ये कैसे आप अपराधियों के साथ खड़े हैं? अगर जो परिवार है उसके साथ न्याय नहीं मिलता है तो मेरा स्पष्ट कहना है कि अगर उन परिवार के साथ न्याय नहीं मिल पाता है, मैं गया था रवि यादव से मिलने, रवि यादव की माँ से मिलने आरा गड़हनी में, उसकी माँ तड़प रही है कि हत्यारे हमारे सामने से घूमते हैं, लेकिन पुलिस उनकी गिरफ्तारी नहीं कर पा रही। बैसाडी गांव में, जो आरा जिला में ही बैसाडी गांव है, हसन बाजार थाना में, उसी गांव के लोग जो सामंतवाद की व्यवस्था में जो लोग जी रहे हैं, उसी गांव में दलितों की हत्या होती है, अति पिछड़ों की हत्या होती है। पहले एक पर एक को लोग मारते हैं रात में, और सुबह जब पता चलता है कि वो बच गई है, उसकी पत्नी बच गई है, सुबह में जाकर के फिर उसको मारता है लोग, और आपकी पुलिस उसे गिरफ्तार नहीं कर पाती। नालंदा में अगर छह छह लोगों की हत्या हो जाती है, दो आदमी की गिरफ्तारी उसी दिन पब्लिक उठा करके दे दी, उसके बाद आप गिरफ्तार नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये तो बताने को काफी है कि आप अपराधियों के साथ खड़ी हुई है, नीतीश कुमार की सरकार अपराधियों के साथ खड़ी हुई है। तो हम आज कहने आए हैं कि एक हफ्ता के अंदर आप इन इन हत्यारों को गिरफ्तार कीजिए, इस परिवार को स्पीडी ट्रायल के दौरान स्पीडी ट्रायल करके इन तीनों केसों में आप न्याय दिलाइए, नहीं तो हम लोग धरना प्रदर्शन करके वहां के स्थानीय प्रशासन को जाम करने का काम करेंगे।